स्वागत है प्यारे बच्चों, आज हम आठवीं कक्षा के हिंदी विषय की छठी कविता ज़रा प्यार से बोलना सीख लीजिए, इस कविता का वर्णन देखेंगे। इस कविता के लेखक है रमेश दत्त शर्मा। रमेश दत्त जी का जन्म उत्तर प्रदेश के जलेसर एटा में हुआ था। इनका विज्ञान के प्रति अत्यधिक प्रेम था। इनके द्वारा लिखे गए लेख विविध पत्र पत्रिकाओं में प्रकाशित हुए हैं। विज्ञान पर आधारित लेख लिखकर इन्होंने पाठकों के मन में वैज्ञानिक दृष्टिकोण जागृत करने का प्रयास किया है। इन्होंने रेडियो एवं टीवी के माध्यम से भी विज्ञान का प्रचार प्रसार करने का कार्य किया है। विज्ञान लेखन के लिए इन्हें कई पुरस्कार प्राप्त हुए हैं। ज़रा प्यार से बोलना सीख लीजिए, यह एक गज़ल है। इस गज़ल के माध्यम से कवि ने इंसान को कई मूलभूत बातें सिखाने के लिए प्रेरित किया है, जैसे कि इंसान को सभी के साथ प्रेम से वार्तालाप करना चाहिए। सही समय आने पर इंसान को अपना मुंह खोलना चाहिए। विचारों को तौल कर बात करने की कला का अभ्यास करना चाहिए। स्वयं पर नियंत्रण रखना सीखना चाहिए। तकलीफ देने वालों को मुंह तोड़ जवाब देना सीखना चाहिए। इंसान को आवश्यकतानुसार आक्रोश प्रकट करना सीख लेना चाहिए। तो चलो बच्चों, अब हम कविता की शुरुआत करते हैं। वाणी में शहद घोलना सीख लीजिए, ज़रा प्यार से बोलना सीख लीजिए। चुप रहने के यारों बड़े फायदे हैं, जुबां वक्त पर खोलना सीख लीजिए। कुछ कहने से पहले ज़रा सोचिए, ख्यालों को खुद तोलना सीख लीजिए। तू तड़ाक हो या फिर हो तू तू मैं मैं, अपने आप को टोकना सीख लीजिए। पटाखे की तरह फटने से पहले रोशनी के रंग घोलना सीख लीजिए। कटु वचन तो सदा बोते हैं कांटे, मीठी बोली के गुल रोपना सीख लीजिए। बात बेबात कोई चुभने लगे तो बदल कर उसे मोड़ना सीख लीजिए। ये किसने कहा होठ सी कर के बैठो, ज़रूरत पे मुंह खोलना सीख लीजिए। बच्चों चलो अभी कविता का भावार्थ देखते हैं। पहली पंक्ति में कवि ने यह समझाया है हमें, वाणी में शहद घोलना सीख लीजिए, ज़रा प्यार से बोलना सीख लीजिए। प्रस्तुत पंक्तियों में कवि कह रहे हैं कि इंसान को सभी से प्रेम से बोलना चाहिए। इंसान की वाणी में शहद होना चाहिए, यानी उनकी वाणी मीठी होनी चाहिए। उसे सभी के साथ मीठी व मधुर वाणी में वार्तालाप करना चाहिए। इंसान को सभी के साथ प्यार से सहृदयतापूर्वक बोलना सीखना चाहिए। दूसरी पंक्ति में कवि कहते हैं, चुप रहने के यारों बड़े फायदे हैं, जुबां वक्त पर खोलना सीख लीजिए। इस पंक्ति का अर्थ है, कवि कह रहे हैं कि इंसान को अक्सर चुप रहना चाहिए। चुप रहने के कई लाभ है। अतः योग्य समय आने पर इंसान को अपना मुँह खोलना चाहिए, अर्थात योग्य समय पर योग्य बात कहनी चाहिए। तीसरी पंक्ति है, कुछ कहने से पहले जरा सोचिए, ख्यालों को खुद तोलना सीख लीजिए। कवि के मतानुसार व्यक्ति को बोलने से पहले गहन विचार करना चाहिए। प्रत्येक व्यक्ति को सोच समझकर बोलना चाहिए। उसे विचारों को तोलकर बात करने की कला का अभ्यास करना चाहिए। कविता की अगली पंक्ति है, तू तड़ाक हो या फिर हो तू तू मैं मैं, अपने आप को टोकना सीख लीजिए। तो इस पंक्ति का अर्थ इस तरह से कवि ने बताया है कि व्यक्ति को स्वयं पर आत्मनियंत्रण रखना सीखना चाहिए। इंसान को लड़ाई के समय या एक दूसरे के साथ तू तू मैं मैं करते समय स्वयं पर नियंत्रण रखना सीखना चाहिए। संभवतः इन परिस्थितियों से बचना चाहिए। कविता की अगली पंक्ति है, पटाखे की तरह फटने से पहले रोशनी के रंग घोलना सीख लीजिए। इन पंक्तियों में कवि कहते हैं कि इंसान को पटाखे की तरह फटने से पहले उसकी रोशनी के रंग में घुल जाना सीख लेना चाहिए, अर्थात परिस्थिति के अनुरूप व्यवहार कुशलता से कार्य करना चाहिए। कविता की अगली पंक्ति है, कटु वचन तो सदा बोते हैं कांटे, मीठी बोली के गुल रोपना सीख लीजिए। इस पंक्ति में कवि कहते हैं कि व्यक्ति को मधुर भाषी होना चाहिए। कड़वे वचन हमेशा कांटे की तरह चुभते हैं। व्यक्ति को मीठी बोली के पुष्पों का रोपण करना सीख लेना चाहिए, अर्थात हमेशा मीठी वाणी में बात करनी चाहिए। कविता की अगली पंक्ति है, बात बेबात कोई चुभने लगे तो बदलकर उसे मोड़ना सीख लीजिए। इस पंक्ति में कवि कह रहे हैं कि किसी वजह से बात बेबात यदि कोई तकलीफ देने की कोशिश करे तो व्यक्ति को उसे मोड़ना सीख लेना चाहिए। हमें तकलीफ देने वालों को मुंह तोड़ जवाब देना सीख लेना चाहिए, अर्थात विपरीत परिस्थितियों का बुद्धि व विवेक से सामना करना चाहिए। अब कविता की आखिरी पंक्ति देखते हैं, ये किसने कहा होठ सी कर के बैठो, ज़रूरत पे मुंह खोलना सीख लीजिए। इस पंक्ति में कवि कहते हैं कि व्यक्ति का हमेशा होठ सीकर शांतिपूर्वक बैठना उचित नहीं है। व्यक्ति को अपनी आवश्यकतानुसार आक्रोश प्रकट करना सीख लेना चाहिए। परिस्थितियों के अनुरूप अपने व्यवहार में बदलाव लाना चाहिए।
तो बच्चों, इस कविता से हमें यह सीख मिलती है कि हमें सभी से प्रेम पूर्वक बात करनी चाहिए प्रेम पूर्वक बोलना चाहिए। सही समय आने पर ही हमें अपना मुंह खोलना चाहिए। बोलने से पहले हमें विचार करना चाहिए। हमें हमेशा मधुरभाषी होना चाहिए। तो बच्चों, यहीं पर यह कविता का भावार्थ समाप्त होता है। इस कविता का जो स्वाध्याय है, जो प्रश्न उत्तर है, वह हम अगली वीडियो में देखेंगे। यह वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। अगर यह वीडियो आपको अच्छी लगी तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें और साथ में जो बेल आइकॉन दिया है उसे प्रेस करना न भूलें।